दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. और अचानक ही Karnataka चुनाव में गहरी शिकस्त पाने के बाद भारतीय जनता पार्टी और उसके शीर्ष नेता ले देकर अगर माना जाए तो उसके मुखड़ा Narendra Modi जी, भारत के प्रधानमंत्री, सबसे ताकतवर नेता, ऐसा लगता है कि अभी चुनाव में 2024 के 11 महीने, 10 से 11 महीने की देर है, लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि चुनाव का दंगल बिल्कुल शुरू किया जा चुका है। समूची तैयारी ऐसा लगता है कि उसके वो फाइनल स्टेज में है और बिल्कुल पूरे जोश के साथ Narendra Modi जी फिर से मैदान में आ गए हैं। और वो जिस तरह Karnataka में चुनाव के दरमियान उनके, उनके रोड शो में जिस तरह का जोश दिखाई दे रहा था, उसी तरह का जोश हमने अभी हाल में जो विदेश वो जो गए, देश से बाहर ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में उनके मेगा शो में दिखाई पड़ा। क्या जोशीला तौर तरीका ढंग था उनका। जोश है लेकिन उसमें टकराव की मुद्रा है, मेहनत है लेकिन उसमें मनमानापन है, और ये मनमानापन अपने देश के अंदर दिखाई दे रहा है जब Parliament of India की नई बिल्डिंग को लेकर देश के जितने प्रमुख विपक्षी दल हैं, सरकार उनसे मुठभेड़ की मुद्रा में आ गई है। और इन सब के पीछे जो कहानी है, जो, जो पूरी स्क्रिप्ट लिखी जा रही है, ऐसा लगता है कि वो 2024 के चुनाव की तैयारी का एक-एक चरण, ऐसा लगता है कि एक-एक कदम Modi जी के, भारतीय जनता पार्टी के कदम आगे बढ़ रहे हैं। और दोस्तों, पार्लियामेंट की बिल्डिंग का जो मसला है वो लगातार अब गंभीर। शुरू में भारतीय जनता पार्टी ने बिल्कुल अंदाज नहीं लगाया था कि उसकी, उसके मनमानेपन पर कोई अंकुश लगेगा या आवाजें उठेंगी, और आवाजें उठेंगी तो इतनी धारदार, इतनी ताकतवर होंगी। लेकिन इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, ऑलमोस्ट भारत के जितने प्रमुख राजनीतिक दल हैं, प्रमुख राजनीतिक दल विपक्ष में जो भारतीय जनता पार्टी से जिनका कोई लेना देना नहीं है, उनमें भारी रोष है कि किस तरह पार्लियामेंट की बिल्डिंग, पहली बात तो अनेक ऐसे लोग हैं जो ये भी कहते हैं कि पार्लियामेंट की नई बिल्डिंग की कोई ज़रूरत नहीं थी। जैसे कहने वाले ये भी कहते हैं कि बाईस हजार करोड़ की Central Vista के निर्माण की कोई ज़रूरत नहीं थी।
680 करोड़ के आसपास का बजट था जब Parliament of India की नई बिल्डिंग बननी थी, लेकिन अब बताया जाता है कि 1250 करोड़ के आसपास या शायद उससे भी कुछ ज़्यादा रकम इस पर खर्च की गई है या खर्च की जानी है। अब ये बिल्कुल बनकर तैयार है, बिल्कुल फिनिशिंग टच दिया जा रहा है और 28 तारीख को, इसी 28 मई को इसे प्रधानमंत्री Modi स्वयं इनॉग्रेट करेंगे। यानी भूमि पूजन भी उन्होंने ही किया था दो, 2020 में और उसका लोकार्पण, अनावरण, उद्घाटन जो आप कहिए वो Narendra Modi जी के ही हाथों होगा। यानी पूरा का पूरा जो नई पार्लियामेंट का जो शो है, यह भी एक मेगा शो है जो पूरी तरह Narendra Modi सेंट्रिक है। तो ये जो कहानी है हर जगह, जैसे रोड शो वैसे मेगा शो, उसी तरह से जो मेगा शो के अलग-अलग रूप हैं, अलग-अलग रंग हैं, पार्लियामेंट को भी उसी तरह का मेगा शो बनाया जा रहा है इसके उद्घाटन को, जहां और कोई दिखे न दिखे, Narendra Modi जी लगातार दिखाई देते रहें कि पार्लियामेंट जो कुछ है वो उनके कारण है। और दोस्तों, उस दिन वी डी सावरकर, जो कि भारत की आज़ादी की लड़ाई के शुरुआती दौर में जिनका योगदान था, मैं ये नहीं कहूंगा कि उनका योगदान नहीं था, वो गिरफ्तार किए गए थे, अंडमान में रखे गए थे, अंडमान की जेल में, लेकिन लगातार माफियां मांगी ब्रिटिश हुकूमत से, और माफी मांगने के बाद जब वो छूटे तो वो फिर आज़ादी की लड़ाई में कभी शरीक नहीं हुए और वो रत्नागिरी के अपने आश्रम में या अपने, अपने अपना जो उनका अड्डा था वहीं रहे और अलग-अलग ढंग का काम करते रहे। उनके, उनकी जयंती के दिन को चुना गया है भारत की नई संसद के लोकार्पण के लिए। अब मैंने आज देखा कि टेलीविजन चैनलों पर चल रहा है कि सरकार के जो मंत्री हैं हरदीप पुरी साहब, वो कह रहे हैं कि विपक्ष जो है जो बायकॉट करने की धमकी दे रहा है इस, इस मेगा कार्यक्रम की, वो गलत है। क्यों? क्योंकि इसके पहले भी जो उद्घाटन और इस तरह के भूमि पूजन है वो पूर्व प्रधानमंत्री, तब के प्रधानमंत्री करते रहे। लेकिन दोस्तों, मैं उनकी बात में एक करेक्शन करना चाहता हूं। उन्होंने जो बातें कही हैं, जो उनके बयानात पब्लिक प्लेटफॉर्म्स पर आए हैं, मीडिया में आए हैं, उनमें एक्यूरेसी नहीं है। तो दोस्तों, अपने देश में जो Parliament of India की एनेक्सी है, उस एनेक्सी का भूमि पूजन प्रेसिडेंट वीवी गिरी ने किया था। ये बात शायद हमारे मंत्री महोदय बताना भूल गए, और वो 1970 के 3 अगस्त को हुआ था। 24 अक्टूबर 1975 को श्रीमती इंदिरा गांधी जो भारत की प्रधानमंत्री थी, उन्होंने उसका उद्घाटन ज़रूर किया। लेकिन एक फाउंडेशन स्टोन जो डालने का काम है, वो राष्ट्रपति के हाथों हुआ और उसका इनॉग्रेशन जो है प्रधानमंत्री के हाथों हुआ। ठीक उसी तरह से पार्लियामेंट की जो लाइब्रेरी है जिसका उन्होंने ज़िक्र किया, वहाँ भी ये सही बात बताना भूल गए। उन्होंने ये तो कह दिया कि इसका उद्घाटन राजीव गांधी ने किया, लेकिन ये सच नहीं है। 1987 में इसका शिलान्यास राजीव गांधी जी ने किया था, लेकिन इसका जो उद्घाटन है 2002 में राष्ट्रपति के आर नारायणन ने किया। ये दर्ज है और पार्लियामेंट की जो पुस्तिका है, जो उसके, उसकी बिल्डिंगों के बारे में जो पूरा डिटेल है, उसमें भी ये बात दर्ज है। तो ये जो जो सत्य हैं, जो तथ्य हैं, उनसे इनकार नहीं किया जाना चाहिए। अपने फैसले को, यानी प्रधानमंत्री द्वारा जो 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 बुनियाद उसकी रखी गई और अब जब उसका उद्घाटन हो रहा है, इसको जायज़ ठहराने के लिए तथ्यों के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। आखिर वो अपोजिशन कह क्या रहा है? अपोजिशन सिर्फ़ ये कह रहा है कि भाई जब जैसे War Memorial बना है, नेशनल War Memorial, अब आप देखिए कि नेशनल जो War Memorial है 2019 में इसका उद्घाटन जो था वो हुआ, लेकिन उसमें तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को नहीं बुलाया गया, जबकि आर्टिकल 53 जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ़ इंडिया की है उसमें राष्ट्रपति भारत की सेनाओं के सुप्रीम कमांडर होते हैं। इस नाते प्रोटोकॉल के तहत भी, परंपरा के तहत भी इस उनको बुलाया जाना लगभग अनिवार्य था, लेकिन उनके बजाय प्रधानमंत्री ने स्वयं अपने हाथों से सब कुछ कर दिया। तो ये हर जगह जो प्रधानमंत्री सेंट्रिक कार्यक्रम हो रहे हैं अपने देश की पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के लिए, ये कितने सही हैं कितने गलत हैं, इसका फैसला स्वयं राजनीतिक दलों को और आवाम को करना चाहिए। हम आपके सामने सिर्फ तथ्य रख रहे हैं। और दोस्तों, संविधान के आर्टिकल 79 के तहत, आर्टिकल 79 जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का है वो क्या कहता है? वो कहता है कि भारत की जो पार्लियामेंट है वो उसके तीन घटक हैं, दो नहीं तीन घटक हैं। कौन-कौन? लोकसभा, राज्यसभा और President of India. लेकिन आप President of India को ही प्रेस जो नई पार्लियामेंट्री पार, Parliament Buliding है उसके इनॉग्रेशन में बुलाना नहीं चाहते। बजट सेशन के समय हर वर्ष नए नया सत्र जब शुरू होता है, राष्ट्रपति के हाथों, राष्ट्रपति के भाषण अभिभाषण के साथ उसकी शुरुआत होती है, लेकिन नई बिल्डिंग का जब आगाज हो रहा है, उसकी जब शुरुआत हो रही है, तो उससे आप उनको वंचित कर रहे हैं। क्यों? पहली बात जो मैं दोस्तों कहने जा रहा हूं कि इस देश की जो पार्लियामेंट है, जो पहले की पार्लियामेंट है 1927 में जो तैयार हुई थी बनकर, उसकी जगह नए पार्लियामेंट भवन की कोई जरूरत ही नहीं थी।
जिन लोगों ने Parliament of India को अंदर से नहीं देखा है उनके लिए मैं बताना जरूरी समझता हूं कि हमारी Parliament of India की जो बिल्डिंग है उसमें पर्याप्त जगह है कि अतिरिक्त सीटों के लिए व्यवस्था की जा सकती थी। अगर उसके गलियारों को आप देखिए, हाउस के अंदर, हाउस के अंदर जो गलियारे हैं उनकी अगर लंबाई चौड़ाई आप देखिए तो बिल्कुल साफ है कि जो, जो सिटिंग अरेंजमेंट्स है उसमें चेंजेस ला करके, उसको मॉडर्नाइज करके आराम से ज़्यादा से ज़्यादा और सीटें बढ़ाई जा सकती हैं। हमारा सेंट्रल हॉल है, उसका उपयोग किया जा सकता है, उसके कुछ हिस्सा, हिस्सों का उपयोग किया जा सकता है, लेकिन उस Parliament Buliding को जो हमारा हेरिटेज का पार्ट है, जो हमारी विरासत का हिस्सा है, उसको बिल्कुल गुम कर देना, उसकी जगह एक नई बिल्डिंग खड़ा कर देना अपने आप में सवालों के घेरे में हमेशा रहेगा जब भी भारत की पार्लियामेंट्री जो हिस्ट, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की जो हिस्ट्री है जब कभी तैयार की जाएगी। दुनिया के इतिहास में दोस्तों सिर्फ भारत की कहानी ये नहीं है, जहां कहीं डेमोक्रेसी है दो दो सौ साल, तीन तीन सौ साल की Parliament Buliding है उनकी, डेढ़ डेढ़ सौ साल की बिल्डिंग्स हैं, चाहे वो ब्रिटेन हो, फ्रांस हो, डेनमार्क हो, जितने देशों का आप नाम ले लीजिए जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस जहां पर काम करती हैं, वहां की बिल्डिंगें चाहे जितनी पुरानी पड़ गईं, उन्होंने मरम्मत से, इनोवेशन, रिनोवेशन से और अलग-अलग ढंग से मॉडर्नाइज किया अपनी बिल्डिंग को, लेकिन उसे ख़त्म नहीं किया, उसको छोड़ा नहीं, उसे गुम नहीं किया। पार्लियामेंट की बिल्डिंग वो बनी रही। लेकिन ये पहली दफा है कि हमारे देश में पार्लियामेंट की बिल्डिंग रहते हुए, और अभी 1927 की बनी हुई बिल्डिंग, 100 साल भी अभी नहीं हुआ है, उसको छोड़कर हम नई बिल्डिंग बना रहे हैं जिस पर इतना सारा खर्च कर रहे हैं। तो पहली बात तो ये कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, एक जिद है, और इस जिद के साथ यह भी जिद है कि इसका जो उद्घाटन है वो भी माननीय प्रधानमंत्री के हाथों ही होगा, जैसे इसकी बुनियाद उनके हाथों रखी गई थी। इस पर जो पूरी एक लामबंदी विपक्ष की हो गई है वो बताती है कि लोकसभा चुनाव की अनुगूंज पार्लियामेंट की इस नई बिल्डिंग को लेकर जो, जो, जो एक रस्साकसी चल रही है उसमें भी रिफ्लेक्ट हो रही है। तो ये दोस्तों एक बड़ी अजीब बात है। और दोस्तों दूसरी जो बात है कि अगर आप देखिए अपने देश में, जो मैं बार-बार ये जो कह रहा हूं कि ऐसा लगता है कि Karnataka के चुनाव में गहरी शिकस्त पाने के बाद कहीं ना कहीं शुरुआत कर दी गई है नए इलेक्शन के लिए, यानी 2024 के इलेक्शन के लिए। लेकिन उसके पहले विधानसभा के 4 चुनाव हैं और ये बड़े महत्वपूर्ण है। राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, तेलंगाना है, छत्तीसगढ़ है। इनमें भी चुनाव मुझे लगता है कि इनको भी प्रभावित करने के लिए ये इस समय जो चीज़ें चल रही हैं, बड़े जो शोज चल रहे हैं, बड़े जो तमाशे चल रहे हैं, इसके पीछे इनकी भी योजना कहीं ना कहीं काम कर रही है। अब दोस्तों आपको मैं बताऊं कि अब एक नया मुद्दा कि वो ये है कि जितने वो अपोजिशन के लीडर हैं, जो नहीं पट रहे हैं, जो नहीं कंप्रोमाइज कर रहे हैं, जो लगातार बोले जा रहे हैं, लगातार जो आवाजें उठा रहे हैं, उनको CBI, ED और अलग-अलग जो एजेंसीज हैं उनके जरिए इतना तबाह करो कि वो सरेंडर कर दें या खामोश हो जाएं या वो तबाही की तरफ आ, आ, तबाही की तरफ बढ़ें। अब जैसे अभी-अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, आम आदमी पार्टी के एक नेता हैं संजय सिंह, ये मंत्री नहीं है, राज्यसभा के सांसद हैं। आमतौर पे इनकी जो छवि है अच्छी है। संजय सिंह को इन लोगों ने, सरकार ने ED की एफआईआर में दर्ज किया था शराब घोटाले में, प्रमाण नहीं मिला तो उनका नाम हट गया, उनका नाम हट गया। अब क्या हो रहा है कि उनके तीन सहकर्मियों को, उसमें एक पीए हैं और अन्य दो सहयोगी सर्वेश मिश्रा, विवेक त्यागी, अजित त्यागी, इनके घरों पर ED आज सुबह से छापा मार रही है। एक ये कहानी है। छत्तीसगढ़ में Congress नेताओं को, कुछ अफसरों को कथित शराब जो घोटाला वहां का है उसमें लपेटने की कोशिश है, उसमें कई गिरफ्तार किए जा चुके हैं और जो हमारी जानकारी है कुछ और नेताओं को गिरफ्तार करने की योजना है। अब छत्तीसगढ़ में एक ताकतवर सरकार है जो पॉपुलर भी है, जनता के लिए जिसने काम भी किया है, किसानों में, नौजवानों में जिसकी पकड़ है। छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह बुझी हुई पार्टी नजर आ रही है, उसके पास नेता भी नहीं है। ऐसी स्थिति में नए नेता जो चमकदार हों, जो आकर्षक हों, ऐसे नेता भी नहीं है। ऐसी स्थिति में छत्तीसगढ़ में जो मौजूदा जो Congress पार्टी है, जो सत्ताधारी है, उसको बुलडोज करने के लिए जो एजेंसीज हैं उनको ऐसा लगता है कि पूरी तरह लगा दिया गया है। तीसरी बात, तेलंगाना में जो कविता हैं, जो, जो, जो चंद्रशेखर राव की पुत्री हैं, उन पर भी तलवार लटक रही है। इसी तरह भी तेजस्वी पर भी लगातार प्रहार हो रहा है। बिहार में तेजस्वी यादव पर, जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं। बंगाल में अभिषेक बनर्जी से पूछताछ बीच-बीच में होती रहती है। तो कहने का मतलब यह है कि जितने अपोजिशन के बड़े नेता हैं, जो प्रमुख नेता हैं, जो चैलेंजर हैं, उनको परेशान करने की, उनको किसी तरह किसी न किसी मामले में फंसाने की हर संभव कोशिश की जा रही है। ये जो चुनावी तैयारी है, बहुत सारे लोग यह भी अटकलें लगा रहे हैं कि ये जो 2000 रुपए के नोटों का चलन बंद किया गया है, इसके पीछे भी कोई कहानी है। ये बात सही है कि 2018 और 19 के बीच में इन नोटों का छपना बंद कर दिया था आरबीआई ने। अब भारतीय जनता पार्टी के कई प्रमुख नेता कह रहे हैं कि ये बहुत अच्छा फैसला है जी, ये 2000 नोटों का बंद किया जाना बहुत जरूरी था, इससे काला धन बढ़ रहा था, जमाखोरी हो रही थी, तो काला धन रोकने के लिए, जमाखोरी रोकने के लिए 2000 के नोटों का चलन बंद करने देना चाहिए, क्योंकि इतने बड़े-बड़े नोट नहीं छापे जाने चाहिए। अब सवाल इनसे कौन करेगा कि जब आपकी सरकार ने नोटबंदी जो 2016 में हुई थी, उसके बाद ये 2000 के नोट छापे ही क्यों? 500 के नोट थे, 1000 के नोट थे, दोनों नोटों को बंद कर आपने 2000 रुपए के नोट छाप दिया, फिर 500 का नोट आपने जारी किया, तो आखिर इसकी जरूरत क्या थी? उसमें उस समय जो आपका बयान था वो सही था 2000 के नोटों के पक्ष में, या आज सही है? इसके बारे में भारतीय जनता पार्टी के नेता कोई जवाब नहीं दे पा रहे हैं। लेकिन अब वो तो खैर नवंबर दिसंबर का महीना था, अब गर्मी के दिनों में ये 2000 के नोट जो हैं इनके लिए लाइन लग रही है हर दिन, और कई कई ब्रांच में एक एक दिन 10-10 करोड़ 15-15 करोड़ रुपए जमा हो रहे हैं। इसके पीछे कुछ लोग चुनावी तैयारी का भी संकेत देख रहे हैं। अब उदाहरण के तौर पे उत्तर प्रदेश के जब चुनाव हुए थे 2017 के, तो नोटबंदी के कुछ ही समय बाद हुए थे। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने बड़ा मजाक उड़ाया सपा बसपा का कि इन्होंने जो पैसे जमा कर रखे थे नोटबंदी में सब गायब हो गए। ये अलग बात है कि नोटबंदी के बाद जब सारा पैसा बैंकों में जमा हुआ जो नोट बंद किए गए थे, तो पता चला कि 99.3% जो राशि थी, जो करेंसी थी, वो जमा हो गई थी। तो काला धन पर रोक लगाने की बात और जमाखोरी की बात का क्या उससे खुलासा होता है, ये तो वो जाने। लेकिन अब ये भी संकेत मिल रहा है, कुछ लोग दबी जुबान से कह रहे हैं कि 2000 के नोट जो हैं काफी विपक्षी कुछ नेताओं के पास आ गए थे, तो उनकी कमर तोड़ने के लिए पहले ही हमारी सरकार ने, ये सत्ता पक्ष के कुछ नेता आपस में गप कर रहे हैं कि इसलिए ये योजना चालू की गई है ताकि विपक्षी नेताओं के पास या विपक्षी दलों के समर्थकों के पास ये पैसे की जमाखोरी जो है ख़त्म की जा सके। ये भी एक अटकल लगाई जा रही है। अब इसके पीछे सच कितना है, कितना सच नहीं है, ये तो प्रशासन जाने और इसके जो विशेषज्ञ हैं वो जाने, लेकिन ये एक कहानी है और इस इस कहानी को झुठलाया नहीं जा सकता है जो दबी जुबान से हर जगह कही जा रही है। और दोस्तों, कुल मिलाकर जो इस वक्त जो चुनावी तैयारी इतने पहले शुरू कर दी गई है, टकराव इसमें है, इसमें मनमुटाव है, इसमें कहीं से कंपटीशन नहीं है, इसमें कहीं से ऐसा नहीं लगता है कि जिसके पास जनता है, जिसके पास अवाम है, अगर वो चुनाव जीतता है तो डेमोक्रेसी की जीत होती है। ये भावना कहीं ना कहीं हमारी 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 जो जनतांत्रिकता है, हमारे समाज में जो लोकतंत्र की बुनियाद है, कहीं ना कहीं उससे गायब होती जा रही है। तो दोस्तों, AajKiBaat में इतना ही कि कैसे हम अपनी डेमोक्रेसी को बचाएं, क्योंकि जोश के साथ टकराव लगातार बढ़ता जा रहा है और जिस तरह का तीखा टकराव दिखाई दे रहा है वो कहीं ना कहीं हमारी लोकतांत्रिक प्रणाली को डिरेल कर रहा है, कहीं ना कहीं वो भटका रहा है हमारे लोकतंत्र को। ये एक बहुत बड़ा संकट है। अभी तो आगे देखना है। अभी अभी अयोध्या में एक मंदिर का इनाग्रेशन होने वाला है कुछ समय के बाद। इस बीच में एक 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 सज्जन जो हैं, एक बाबा जो हैं, हर प्रदेश में जहाँ जहाँ चुनाव होने हैं वहाँ उनको भेजा जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी के नेता खुलेआम उनकी आरती उतार रहे हैं, आरती उतार रहे हैं और बाबा को बताया जा रहा है हिंदू राष्ट्र बनाने का सबसे बड़ा सबसे बड़ा उनको एक तरह से नेता बनाया जा रहा है, धार्मिक नेता या राजनीतिक नेता जो भी आप कह लीजिए, वो खुलेआम कह रहे हैं कि हम देश में हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए पैदा हुए हैं और इसके लिए आगे बढ़ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें इस वक्त हो रही हैं। देखना है कि 2024 का चुनाव कैसा होता है। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।